Hello students, I am Umesh Kumar. आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि है Oxidation and Reduction. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि Oxidation and Reduction तो हम लोग शुरुआत से पढ़ते चले आ रहे हैं, ये अचानक से इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो गया? तो देखो बेटा, आगे आने वाली जितनी भी हमारी केमिस्ट्री है वो टोटली डिपेंड करती है हमारी Oxidation and Reduction की रिएक्शंस पे, ठीक है। तो अगर Oxidation and Reduction आपको अच्छे से क्लियर हो गया तो इसका मतलब है कि आपकी केमिस्ट्री, एक केमिस्ट्री का जो मेजर पार्ट होता है वो आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। ओके, तो अब एक, अगर इसको थोड़ा बहुत अच्छे से तैयार करना है तो अभी तक जो आप लोगों ने बच्चों वाले कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं वो आगे काम नहीं आने वाले हैं, क्योंकि वो कुछ हद तक आकर के लि-, एक लिमिटेशन शो करेंगे। ओके, तो आज के इस लेक्चर में हम लोग Oxidation and Reduction को थोड़ा डिटेल्स में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। तो सबसे पहले हम लोग Oxidation and Reduction के डेफिनेशन के बारे में डिस्कस करेंगे, देन इसमें कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स हमारे इन्वॉल्व होते हैं हम लोग उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, तो किसी को भी अगर, अ, मेरे लेक्चर में स्टार्टिंग करने से पहले ही बता दे रहा हूँ, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आए या कोई भी आपको, अ, चीज़ समझ में ना आए तो आपके लिए कमेंट बॉक्स ओपन है, आप उसमें अपना क्वेश्चन कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे पर्सनली मैसेज कर, कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। अगर आपका व्हाट्सएप का ग्रुप ओपन है तो प्लीज़ आप लोग उस पर क्वेश्चन को पोस्ट कर सकते हैं। ओके, तो आपके लिए कई सारे प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म्स बनाए गए हैं कि आप क्वेश्चंस को पूछें, ठीक है। तो क्योंकि देखो क्या होता है कि क्वेश्चंस पूछना ही एक सबसे बड़ी कला है किसी भी स्टूडेंट की, ठीक है। तो अगर आप इस, आप स्टूडेंट होकर के क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि या तो आप बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं या तो आप अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चनिंग करना एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, तो कहीं पे भी ज़रा सा भी डाउट आता है तो प्लीज़ आप क्वेश्चनिंग कीजिए, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक Oxidation and Reduction, ठीक है। तो अगर हम Oxidation and Reduction की बात करें, ठीक है, तो इसमें होने वाली जो मैकेनिज्म है, भाई देखो क्या है Oxidation and Reduction क्या है, ये एक तरीके की केमिकल रिएक्शंस है, जैसा कि हम लोग शुरुआत से पढ़ते चले आए हैं। अब इन केमिकल रिएक्शंस के अंदर जो मैकेनिज्म होती है, उन मैकेनिज्म में जो चीज़ हैपनिंग हो रही होती है, जो चीज़ हो रही होती है उनके अंदर, ठीक है, उसी के बेसिस पे उसको हम लोग डिफाइन करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे चार टाइप्स, चार पॉइंट्स ले रखे हैं। Oxidation में आप चार टाइप्स देख सकते हैं एंड रिडक्शन में चार टाइप्स देख, देख रखते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फैक्चुअल चीज़ ये है कि जो चीज़ हमने Oxidation में ले रखी है उसी का जस्ट अपोजिट चीज़ हमने रिडक्शन में ले रखी है, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ प्रूफ होती है, एक चीज़ प्रूव होती है कि देखो Oxidation की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए, ठीक है, रिडक्शन का होना कंपलसरी है, ऑलराइट। एंड रिडक्शन की रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए Oxidation का होना कंपलसरी है। इट मीन्स कि अगर कहीं पे भी कोई केमिकल रिएक्शन Oxidation पे अकर्स हो रही है, उसमें Oxidation की प्रोसेस हो रही है, तो इसका मतलब है कि वहाँ पे कोई एक ऐसा भी कंपाउंड होगा जो रिडक्शन की रिएक्शन को शो कर रहा होगा। क्योंकि अगर उस प्रोसेस में रिडक्शन की रिएक्शन नहीं शो कर रही होगी, भाई सपोज that कि आपके पास कोई एक भरा हुआ डब्बा है, ठीक है, भरा हुआ डब्बा है, और आपसे बोला जाए कि इस भरे हुए डब्बे में से कोई भी चीज़ ज़रा सा भी वेस्ट ना हो और ये डब्बा थोड़ा सा खाली हो जाए, तो आप क्या करेंगे? उसमें से जो मटेरियल आधा खाली करने के लिए निकालेंगे उसको रखने के लिए भी तो अगला डब्बा लेकर के आएँगे ताकि वो आपका वेस्ट ना हो। तो सेम वही चीज़ है यहाँ पे भी, अगर Oxidation में एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, ठीक है, तो यानी कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, इट मीन्स कि यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा। बात को समझना थोड़ा सा, अभी मैं आपको डिटेल्स में हर एक चीज़ समझाऊँगा, ठीक है। अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन किसी कंपाउंड में हो रहा है, इट मीन्स कि वहाँ पे लॉस ऑफ हाइड्रोजन हो रहा है, ठीक है, लॉस ऑफ हाइड्रोजन हो रहा है। अब लॉस ऑफ हाइड्रोजन किसका होगा? ऑक्सीजन का नहीं होगा, ऑक्सीजन जिससे जुड़ रहा होगा उसका हो रहा होगा, ठीक है। तो Oxidation किसका हो रहा है? Oxidation किसका हो रहा है यहाँ पे? Oxidation उसका हो रहा है ऑक्सीजन जिसमें जाकर के हमारा जुड़ रहा होगा, उस, उसमें उसका हो रहा होगा हमारा Oxidation. सपोज दैट कि हमने मैग्नीशियम को ले लिया, Mg को ले लिया, ठीक है, इसमें अगर हमारा ऑक्सीजन आकर के जुड़ता है, ऑक्सीजन आकर के जुड़ता है तो बनाता क्या है हमारा? मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। तो ऑक्सीजन को जोड़ने के लिए पहले तो ये Mg जो हमारा है मैग्नीशियम, इसको तो इलेक्ट्रॉन्स लॉस करने पड़ेंगे। तो ये क्या करेगा? ये दो इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करेगा, बाद में यही दो इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा? ये हमारा ऑक्सीजन एक्सेप्ट करेगा। तो ये किसमें कन्वर्ट होगा? भाई ये तो Mg प्लस टू में कन्वर्ट हो गया, ये माइनस टू में कन्वर्ट हो गया, ऑलराइट, ठीक है। तो ये तो इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर रहा है इस ऑक्सीजन को ऐड करने के लिए। अगर इसकी रिक्वायरमेंट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी फुलफिल हो तो ये ऑक्सीजन को क्यों ऐड होने देगा? नहीं ऐड होने देगा, ठीक है। अब ये जो आएगा ये इसको चार्ज कर देगा, जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से लूज के हुए हैं, ठीक है। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये माइनस टू में कन्वर्ट हो जाएगा, ओके।
ओके, तो ये जो हमारी प्रोसेस है ओवरऑल, ठीक है, तो ये एक दूसरे पे डिपेंडेंट होती हैं। अब अगर Oxidation हो रहा है तो रिडक्शन का होना कंपलसरी है। अगर देखा हो, अब अभी आपने देखा कि एक में लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है तो अगले में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है जो उसमें जुड़ रहा है, ठीक है। तो कोई भी केमिकल रिएक्शन होगी तो उसमें Oxidation एंड रिडक्शन दोनों चीज़ साथ में देखने को मिलेगी। एंड इसी कारण से, इसी कारण से जो दोनों चीज़ें साथ में देखने को मिलती हैं, इसी कारण से हम लोग इसको एक बहुत ही अच्छे नाम से जानते हैं। हम लोग इस टाइप के रिएक्शंस को भी क्या बोलते हैं, redox reactions. Okay, redox reactions बोलते हैं, क्योंकि देखो क्या है भाई, रेड का मतलब है रिडक्शन एंड ऑक्स का मतलब है ऑक्सीजन, ठीक है। तो कोई भी केमिकल रिएक्शन में अगर Oxidation हो रहा है तो it means कि उसमें अगर Oxidation जिस कंपाउंड का हो रहा है तो उसका Oxidation जिस कंपाउंड के कारण हो रहा है उसका डेफिनेटली रिडक्शन हो रहा होगा। ओके, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको, रिडॉक्स रिएक्शन। समझ में आ गया? अगर किसी को कुछ ना समझ में आया तो प्लीज़ आप अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये पॉइंट्स को देख के घबरा रहे होंगे तो डोंट वरी, मैं इनको एक एक पॉइंट को थोड़ा बहुत अच्छे से और थोड़ा डिटेल्स में समझाने की कोशिश करूंगा आगे की आने वाली स्लाइड्स में, ठीक है। तो सबसे पहला यहाँ पे पॉइंट हमारा क्या है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो अगर किसी कंपाउंड में ऑक्सीजन एटम आकर के ऐड हो जा रहा है, किसी भी कंपाउंड में ऑक्सीजन आकर के ऐड हो जा रहा है, ठीक है, तो वहां पे जो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होगा तो वो प्रोसेस क्या कहलाएगी, वो जो केमिकल रिएक्शन वहां पे देखने को मिलेगी वो केमिकल रिएक्शन हमारी Oxidation कहलाएगी। ओके, सेम ऐसे ही रिडक्शन की अगर बात करें तो किसी केमिकल कंपाउंड में से जब ऑक्सीजन का रिमूवल होगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिडक्शन बोलेंगे। ओके, एंड अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें तो लॉस या फिर रिमूवल। देखो आपको कई सारी किताबें मिलेंगी, कई सारे जगह पे आपको कंटेंट देखने को मिलेंगे, इंटरनेट पे जो ई पी डी एफ वगैरह मिलेंगे उन पे भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कहीं कहीं पे लॉस ऑफ हाइड्रोजन्स लिखा होगा, कहीं कहीं पे रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन्स लिखा होगा, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है किसी को भी, ऑलराइट, किसी को भी कंफ्यूज नहीं होना है। लॉस और रिमूवल दोनों का मतलब सेम ही है। देखो किसी कोई एक कंपाउंड है उसके पास से एक हाइड्रोजन निकल गया, या यूं कहते हैं कि वो कंपाउंड हमारा एक हाइड्रोजन को लूज कर गया, ठीक है, तो बात बराबर है, दोनों केस में, दोनों केस में वहां से रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन ही होगा, ठीक है। तो जब भी किसी केमिकल कंपाउंड में से हाइड्रोजन का रिमूवल होता है, ओके, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Oxidation.
ठीक है। अब ये देखो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होगा, बट ये due to the reducing, due to the reduction process होगी, होगा, ठीक है। तो वहाँ पे दोनों चीज़ें देखने को मिलेगी। आगे हम लोग अभी समझेंगे, एग्जाम्पल्स जब भी समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये चीज़ें कैसे हो रही थी, ठीक है। अगला पॉइंट, अ, इसकी, इसी की अगर हम बात करें, इसका अगर रिडक्शन में बात करें, अभी तो हमने Oxidation में देखा कि लॉस या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन अगर होता है तो वो Oxidation के अंतर्गत आती है रिएक्शन हमारी, ठीक है। अगर गेन या फिर एडिशन, देखो गेन का मतलब क्या होता है कि एक्सेप्ट करना या फिर पाना, ठीक है, या फिर लेना किसी से, ठीक है, तो ये होता है हमारा गेन। एडिशन का मतलब क्या होता है कि ऐड करना किसी चीज़ को, ठीक है। तो सपोज that कि कोई केमिकल, अ, कंपाउंड है, उसमें हाइड्रोजन आकर के ऐड हो गया। अब हाइड्रोजन आकर के ऐड हो गया, इट मीन्स कि वहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, वो जो केमिकल कंपाउंड है वो एक हाइड्रोजन को गेन कर रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे हमको क्या देखने को मिल गया, रिडक्शन देखने को मिल गया, ठीक है। Loss of electrons and gain of electrons. देखो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसमें देखने को मिलेगा हमको, ऑक्सीजन में, ओ, सॉरी Oxidation में देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड, uh, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे देखने को मिलेगा, रिडक्शन में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो क्या होता है कि भाई जब भी कोई एक कंपाउंड इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है, ठीक है, तो सपोज that कि मेरे पास, मैं एक केमिकल कंपाउंड हूँ, मेरे पास बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स थे, मैंने क्या किया, या बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स नहीं भी थे, मैं एक वैलेंस स्टेट में था, लेकिन फिर भी हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर दिया। हमने कहा कि भाई जाओ ऐश करो, ठीक है। तो क्या हो गया भाई, मेरा क्या हो गया, मेरा तो Oxidation हो गया, मेरा तो Oxidation हो गया, क्योंकि मैंने क्या किया, मैंने अपने पास से इलेक्ट्रॉन्स को खो दिया, लॉस कर दिया, इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई मेरे पास, ठीक है। तो इसलिए मेरा जो जहाँ पे भी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है वहाँ पे Oxidation देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कैसे होती, अभी एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे, ठीक है। और यही चीज़ अगर हम रिडक्शन की बात करें तो रिडक्शन में क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। सपोज मेरे पास ऑलरेडी सारी की सारी वैलेंस, अ, वैलेंसी मेंटेन है, ठीक है, सब कुछ है, बट मुझे क्या करना है, मुझे ऑक्टेंगल पू-, पूरा करना है, ठीक है। तो उसके लिए मुझे इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत है। अब जब इलेक्ट्रॉन्स की, देखो आउटर सेल में कितने 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। अभी अगर ऑक्सीजन के केस की बात करें तो वहाँ पे कितना होता है, 6 होता है, बट ये कितना पूरा करने की कोशिश करेगा, 8 करने की कोशिश करेगा। तो 8 करने की कोशिश करेगा तो इसको कहीं से भी किसी कंपाउंड के साथ जुड़ने के लिए मिनिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होंगे, इसको 2 इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होंगे, ठीक है। तो 2 इलेक्ट्रॉन्स वो क्या करेगा, वो एक्सेप्ट, अभी मैंने एग्जांपल के तौर पे अभी आपको दिया था कि माइनस टू यहाँ पे आएगा, ठीक है, तो वो माइनस टू इसी के कारणवश आता है, ठीक है, तो इसी के, अ, रीज़न के, अ, उससे आता है ये माइनस टू, ठीक है। तो जब भी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा, कोई भी कंपाउंड है, कोई भी एलिमेंट है, जब वो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा तो वहाँ पे हमको रिडक्शन देखने को मिलेगा, ओके।
अब यहीं पे अगर हम लास्ट पॉइंट और जो हमारा चौथा पॉइंट है उसकी बात करें, इंक्रीज या गेन। देखो इंक्रीज या गेन दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मैंने यहाँ पे ऑब्लिक करके दोनों वर्ड्स को इसलिए लिख दिया है, देखो वैसे तो डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है, वैसे तो डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है, बट Oxidation एंड रिडक्शन के केस में जो डिफरेंस होता है वो माइन्यूट सा होता है, ओके। तो इसलिए यहाँ पे ऑब्लिक करके मैंने लिख दिया कि आपको कहीं पे भी जब आपको देखने को मिले तो आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि कहीं पे दिया होगा increase, increase in oxidation number, कहीं पे दिया होगा गेन ऑफ Oxidation नंबर, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये क्या है, सर ने तो इंक्रीज ऑफ Oxidation नंबर पढ़ाया था, यहाँ पे तो हमको गेन ऑफ Oxidation नंबर दिया है, तो ज़रूर ये गलत दिया होगा या फिर सही दिया होगा या फिर सर गलत होंगे ना। तो ये चीज़ें बहुत सारी दिमाग में उठने लगती हैं, इसलिए यहाँ पे कुछ चीज़ों को मैंने क्या किया है, ऑब्लिक करके लिख दिया है साथ में कि आप लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो क्या होता है भाई, जब भी, जब भी किसी एक केमिकल कंपाउंड का, ठीक है, केमिकल कंपाउंड में जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं उनके अंदर ऊपर जो हमारा Oxidation नंबर होता है, ठीक है, वो इंक्रीज हो, वो बढ़े, वो पॉजिटिव की तरफ बढ़े, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Oxidation. ऑलराइट, सपोज दैट कि, अ, पहले माइनस टू था, माइनस टू के बाद में प्लस टू हो जाए, ओके, माइनस टू के बाद प्लस टू हो जाए, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने एम जी का एग्जाम्पल लिया था, ओ एक सेकेंड, हाँ, अभी मैंने एम जी का एग्जाम्पल लिया था, मैग्नीशियम का एग्जाम्पल लिया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देख, देखने को क्या मिला था हमको, देखने को ये मिला था कि अभी तो यहाँ पे कोई चार्ज नहीं था, जीरो चार्ज था, जीरो चार्ज था, बट ये ऑक्सीजन को ऐड करने के लिए पहले चार्ज में कितने में कन्वर्ट हुआ था, एम जी प्लस टू में कन्वर्ट हुआ था, क्योंकि इसने क्या किया था, टू इलेक्ट्रॉन्स को लॉस किया था, टू इलेक्ट्रॉन्स को लॉस किया था। अभी क्या है यहाँ पे, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे तो चार्ज जीरो था और यहाँ पे ये जीरो से कितना हो जा रहा है हमारा, प्लस टू। इट मीन्स कि ये जो चार्ज है हमारा, चार्ज का जो नंबर आता है, जो चार्ज की वैल्यू आती है, हम लोग इसी को Oxidation नंबर बोलते हैं, ठीक है, इसी को Oxidation नंबर बोलते हैं, ये हमेशा याद रखना। देखो क्या होता है, जब भी हम किसी एक एलिमेंट की बात करें तो वो क्या होता है, वो एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के साथ में जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। जैसे कि, अ, कार्बन को अगर ले लें तो वो क्या होता है, वो चार हाइड्रोजन्स के थ्रू जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, चार हाइड्रोजन्स के थ्रू जुड़ा, जुड़ा हुआ होता है। अगर ऑक्सीजन को ले लें तो वाटर के मॉलिक्यूल में वो दो हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ होता है। अब अगर इसमें से जो, जो भी हमारे मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव कंपाउंड्स होते हैं उनको ब्रेक करके अलग किया जाए, ठीक है, तो उन पे एक पर्टिकुलर चार्ज आ जाता है, वो भी नंबर्स में, ठीक है। तो उसी नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, Oxidation नंबर, ठीक है, या फिर Oxidation स्टेट भी बोलते हैं कहीं कहीं पे, ओके। तो कंफ्यूज नहीं होना किसी को। यहाँ पे क्या है हमारा मैग्नीशियम का जीरो चार्ज, चार्ज यहाँ पे जीरो, यहाँ पे कितना आ गया प्लस टू, इट मीन्स कि यहाँ पे जो चार्ज है, जो Oxidation नंबर है वो जीरो से प्लस टू जा रहा है, पॉजिटिव, इट मीन्स कि यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है। तो इंक्रीज करेगा तो प्रोसेस कौन सी होगी हमारी यहाँ पे, Oxidation की। ऑलराइट, मतलब समझ में आया यहाँ पे, यहाँ पे Oxidation की होगी, ठीक है। तो सेम यही कंडीशन अगर हम रिडक्शन की बात करें तो रिडक्शन में क्या होता है कि जब भी Oxidation नंबर में जो, अ, Oxidation नंबर होता है वो या तो डिक्रीज होगा या तो उसमें कोई लॉस होगा, ठीक है, या तो वो डिक्रीज होगा या तो लॉस होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम ऑक्सीजन को ले लेते हैं, एक सेकेंड, अगर हम ऑक्सीजन को ले लेते हैं, पहले तो ऑक्सीजन के पास कोई चार्ज नहीं था, पहले तो ऑक्सीजन के पास में कोई भी चार्ज नहीं था, बट बाद में चार्ज कितना आ गया हमारा, हमने देखा कि वो दो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करके कन्वर्ट हो गया किसमें, ओ माइनस टू में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, चार्ज हमारा कितने से कितने तक जा रहा है, जीरो से टू की तरफ जा रहा है, जीरो से माइनस टू की तरफ जा रहा है। इट मीन्स कि डिक्रीजिंग, भाई देखो जीरो से अगर हम गिनती को शुरू करें, अगर हम, अगर हम बढ़ते हुए क्रम में जाएंगे, ऊपर की तरफ जाएंगे, अप साइड जाएंगे, तो भाई हमको गिनती पॉजिटिव में मिलेगी, जो नंबर्स मिलेंगे वो पॉजिटिव में मिलेंगे। अगर हम जीरो के नीचे जाएंगे, बिलो द जीरो जाएंगे, तो हमको जो नंबर्स मिलेंगे वो निगेटिव में मिलेंगे, है ना। तो निगेटिव में जाने का मतलब इट मीन्स कि यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है कोई, कोई चीज़। तो माइनस टू यहाँ पे मिला, इट मीन्स कि यहाँ पे जो Oxidation नंबर है वो डिक्रीज हो रहा है, वो डिक्रीज हो रहा है। तो जहाँ पे भी Oxidation नंबर हमारा डिक्रीज होगा, जिस भी कंपाउंड का, जिस भी एलिमेंट का, वहाँ पे हमको क्या होगा, हमेशा रिडक्शन देखने को मिलेगा। ऑलराइट, आई होप कि आप लोग थोड़े थोड़ी थोड़ी चीज़ों को भी कोरिलेट कर पा रहे होंगे। अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल्स में एग्जाम्पल्स के तौर पे समझते हैं। ओके, तो अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे सबसे पहले वाले मेथड को लेते हैं, सबसे पहली जो डेफिनेशन हमारी थी that is your addition of oxygen and reduction के लिए अगर बात करें तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। तो इसको हम एक ही रिएक्शन के अकॉर्डिंग समझ लेते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो फेरिक ऑक्साइड यहाँ पे ले रखा है। अब फेरिक ऑक्साइड जो हमारा है ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में जब रिएक्ट करता है, मैंने आपको बोला था कि जब भी कोई रिएक्शन होगी Oxidation की या रिडक्शन की, तो उसी के बिसाइड में आपको उसके पर्टिकुलर अपोजिट रिएक्शन देखने को जरूर मिलेगी। अगर रिडक्शन हो रहा है तो उसी रिएक्शन में कोई एक ऐसा कंपाउंड होगा जो Oxidation शो कर रहा होगा, ओके, एंड अगर Oxidation हो रहा है तो उसमें पर्टिकुलर डेफिनेटली ऐसा कोई एटम होगा जो रिडक्शन शो कर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, फेरिक ऑक्साइड को ले रखा है, इसको कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में रिएक्ट करवाया जा रहा है, ठीक है। अब ये जब रिएक्ट होगा तो देखो सिचुएशन यहाँ पे क्या बनेगी, सिचुएशन ये बनेगी कि ये जो फेरिक ऑक्साइड है, फेरिक ऑक्साइड है, ये क्या करेगा, यहाँ से रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होगा, यहाँ से रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होगा। तो यहाँ से तो ये फेरिक ऑक्साइड से तो ऑक्सीजन देख, देख सकते हैं आप रिमूव हो जा रहे हैं, ठीक। यहाँ पे कितने थ्री मॉलिक्यूल्स हैं, थ्री मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन है, ठीक है, यहाँ से रिमूव हो जा रहे हैं, बट इनको एक्सेप्ट कौन कर रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड। अब कार्बन मोनोऑक्साइड एक्सेप्ट करके बना क्या रहा है, three molecules of carbon dioxide. देखो three molecules of carbon dioxide, ये तो बात है हमारी बैलेंसिंग की, ठीक है, रिएक्शन की, अ, बैलेंसिंग करना उसके अंतर्गत आ जाता है, बट हमको यहाँ पे बैलेंसिंग को अभी फोकस नहीं करना, अभी बस कॉन्सेप्ट को समझना है। कॉन्सेप्ट क्या है, Oxidation क्या कह-, कहता है, Oxidation कहता है कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, एंड रिडक्शन क्या कहता है यहाँ पे, removal of oxidation, oxygen, sorry, ठीक है। तो, आ, अभी आप अगर हम बा-, अगर बात की करें, ठीक है, तो फेरिक ऑक्साइड की, ठीक है, तो ये क्या कर रहा है यहाँ से, सॉरी अगर मैंने अभी पीछे कुछ उल्टा बोल दिया हो कि यहाँ पे Oxidation हो रहा है, यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, ठीक है, तो वो मैंने अपोजिट बोल दिया। यहाँ पे लिखा भी हुआ है ऊपर की तरफ जो, अ, फेरिक ऑक्साइड है इसमें से जो ऑक्सीजन का रिमूवल होगा, ठीक है, ऑक्सीजन का जो रिमूवल होगा वो हमारा क्या कहलाएगा, रिडक्शन होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ऑक्सीजन का रिमूवल हो जा रहा है और यहाँ पे टू एलिमेंट्स ऑफ आयरन, ठीक है, यहाँ से रिलीज हो जा रहे हैं। एंड जो ऑक्सीजन यहाँ से हमारा रिलीज हो रहा है उसको एक्सेप्ट कौन कर रहा है, मीन्स कि ये ऑक्सीजन यहाँ से रिलीज होकर के ऐड किसमें हो रहे हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड में। एंड ये कार्बन मोनोऑक्साइड इस ऑक्सीजन को ऐड करके कन्वर्ट किसमें हो जा रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस में। ओके, तो ये जो रिमूवल है ये क्या कहलाता है हमारा, रिडक्शन, एंड जो एडिशन है वो हमारा क्या कहलाता है, Oxidation. I hope कि आप लोग इस केमिकल रिएक्शन के थ्रू समझ पा रहे होंगे। अगर किसी को भी कोई चीज़ अगर समझ नहीं आ रही है तो वो मैं इसको एक बार और भी समझा सकता हूँ, ठीक है। ओके, तो ये तो है हमारा एक पहला टाइप, एक Oxidation एंड रिडक्शन को डिफाइन करने का, ठीक है। तो ज-, मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता रखा है कि देखो जितनी भी ऑक्सी, Oxidation या रिडक्शन कोई भी रिएक्शंस होंगी वो रिएक्शंस केवल और केवल Oxidation और रिडक्शन की नहीं होंगी, वो रिडॉक्स रिएक्शन होंगी, ठीक है, रिडॉक्स रिएक्शन, क्योंकि उनके अंदर रिडक्शन एंड ऑक्सीजन दोनों, Oxidation दोनों चीज़ें देखने को मिलेंगी। ओके, तो अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें, लॉस या फिर removal of hydrogen and gain of या फिर एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, तो आप ये रिएक्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इस रिएक्शन को थोड़ा सा डिटेल्स में समझते हैं। तो पहली रिएक्शन है हमारी Oxidation की, ठीक है, पहली रिएक्शन है यहाँ पे हमारी Oxidation की। अब आप सोच रहे होंगे, आपके दिमाग में थोड़ा सा कहते ना घंटी घूम रही होगी कि सर ये क्या हो गया, यहाँ पे तो कोई और ऐसा कंपाउंड है ही नहीं जो यहाँ पे रिड्यूस रिडक्शन की रिएक्शन शो करे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना है आपको। अब यहाँ पे अगर इसका Oxidation हो रहा है, it means कि ये किसी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में होगा, किसी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस, प्रेजेंस में होगा। सपोज that कि मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन को ले लिया, मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन को ले लिया एज अ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब होगा क्या, यहाँ पे देखने को क्या मिलेगा कि ये जो हमारा एथेनॉल है, भाई ये तो एथेनॉल का ही फॉर्मूला है, है ना, C H three C H two O H, आपको पढ़ा भी रखा है इसके बारे में, इसकी प्रॉपर्टीज़ को भी पढ़ बताया था, है ना। इसके अंदर जो, अ, जो भी, अ, बेसिसिटी एसिडिटी जो कुछ भी था ये सब कुछ मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो ये तो I hope कि आप लोगों को याद होगा अभी तक, ठीक है। तो ये तो है हमारा एथेनॉल। अब एथेनॉल क्या होगा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अब ये क्या होगा, रिएक्ट करेगा। अब देखो रिएक्ट करेगा तो होगा क्या भाई, देखो जो Oxidation होता है, Oxidation Reduction, ये जनरली किस पे, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड्स होते हैं ये उन पे डिपेंड करता है। इलेक्ट्रोनेगेटिव एक कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है, उन पे डिपेंड करता है कि उनको इलेक्ट्रो, उनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो कितनी ज़्यादा है, ठीक है। तो अभी ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है तो यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे Oxidation हो, होगा। इस प्रोसेस में ये जो हमारे कंपाउंड ले रखा है हमने एथेनॉल, इसका Oxidation हो रहा है, it means कि यहाँ से रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होना है। तो ऑक्सीजन को यूटिलाइज किया। अब ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन क्या करेगा, ऑक्सीजन यहाँ पे इसके साथ जब इंटरेक्ट करेगा तो क्या करेगा, इसके पास कितना है, इसके पास तो भाई माइनस टू, it means कि इसको दो टू इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, अभी टू इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है। तो ये क्या करेगा, ये यहाँ से टू हाइड्रोजन्स को रिमूव करेगा, टू हाइड्रोजन्स को यहाँ से पुल करेगा और पुल करके फॉर्मेशन किसका करेगा, एच टू ओ का, ठीक है, एच टू ओ का देखने को मिलेगा। ओके, अब एच टू ओ का यहाँ पे जो, अ, यहाँ पे फॉर्मेशन है वो देखने को मिलेगा due to, due to the oxidising agent oxygen, ठीक है। ये तो वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा एंड जो लेफ्ट हमारा बच जाएगा, जो कंपाउंड बचेगा, जो लेफ्ट थिंग हमारी बच जाएगी इसमें, वो क्या कहलाएगी, वो हमारी एथेनॉल में कन्वर्ट हो जाएगी। एथेनॉल क्या होता है, ये एक एल्डिहाइडिक ग्रुप का डेरिवेटिव है, ठीक है। आप लोगों ने अगर इंटरमीडिएट में थोड़ा अच्छे से पढ़ा होगा तो आप लोगों को याद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीजन के कारण इस कंपाउंड से हमारे दो हाइड्रोजन्स का रिमूवल हो रहा है, ठीक है। अगर वही हम रिडक्शन की बात करें तो सेम इसी को हम अपोजिट कर दें, सेम इसी को हमने अपोजिट कर दें, लेकिन अपोजिट करने के बाद में जो हमने यहाँ पे रिएजेंट ले रखा है, इसको चेंज कर देंगे। अभी हमको यहाँ पे ऑक्सीड Oxidation करवाना था तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले रखा था, अभी यहाँ पे रिडक्शन करवाना है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट को ले लेंगे। अब रिड्यूसिंग एजेंट फॉर एग्जांपल यहाँ से हमने ऑक्सी हाइड्रो हाइड्रोजन को निकाला ना, तो यहाँ पे क्या ऊपर दिया हुआ है, गेन या एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, तो यहाँ पे हम लोग क्यों ना क्यों क्यों ना हाइड्रोजन को ही ले लें, है ना, यहाँ पे हाइड्रोजन को ही ले लें। तो अब हाइड्रोजन क्या करेगा, हाइड्रोजन सीधा सा जा करके यहाँ पे इसमें आकर के जुड़ जाएगा, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें कैसे जुड़ेंगी, कैसे क्या होंगी, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग थोड़ा सा जब आगे का लेक्चर डिस्कस करेंगे अपने Oxidation नंबर के मैकेनिज्म पे, उसमें डिस्कस करेंगे। अगर यहीं पे डिस्कस करेंगे तो हमारा लेक्चर काफ़ी लंबा चला जाएगा, फिर काफ़ी प्रॉब्लम होगी हम लोगों को, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा डिटेल्स में आगे हम लोग समझेंगे। बट यहाँ पे क्या है, अभी रिडक्शन अगर हम एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, जिस चीज़ को हमने ऑक्सीडाइज करके कन्वर्ट किया था, अगर उसमें हम फर्दर हाइड्रोजन्स को ऐड कर दें तो वो कन्वर्ट किस में हो जाएगा हमारा, जो हमारा पहला कंपाउंड था कौन सा, एथेनॉल, एथेनॉल में, ओके, क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया, इसका रिडक्शन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका जो रिडक्शन देखने को मिल रहा है, जो हमारा एथेनॉल है उसका जो रिडक्शन देखने को मिल रहा है वो किसके कारण मिल रहा है, ड्यू टू द हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन क्या हो रहा है यहाँ पे, हाइड्रोजन यहाँ पे, यहाँ पे एज अ रिड्यूसिंग एजेंट काम कर रहा है, खुद ऑक्सीडाइज होकर के इसको रिड्यूस कर रहा है, ठीक है। वैसे यहाँ पे ये खुद रिड्यूस होकर के जो हमारा ऑक्सीजन है यहाँ पे क्या करेगा, खुद रिड्यूस होगा एंड एथेनॉल को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोनों ही रिएक्शंस में हमको Oxidation भी देखने को मिलेगा एंड रिडक्शन भी देखने लगेगा, देखने को मिलेगा, ठीक है। इसीलिए इसको हम लोग रिडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं। ऑलराइट, तो अगला है हमारा loss of electrons and gain of electrons, ठीक है। तो देखो loss of electrons and gain of electrons, अभी तो हम लोग इसको थोड़ा सा एक जनरल लैंग्वेज में समझ लेते हैं, ठीक है। बट इसको जब हम लोग अपना एक टॉपिक है जो हमारा Oxidation नंबर, उसको जब हम अच्छे से डिस्कस करेंगे तो उसमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि loss of electrons and gain of electrons ये सारी चीज़ें कैसे अफेक्ट करती हैं। तो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल के तौर पे ले रखा है, यहाँ पे क्यूप्रिक आयंस को ले रखा है, ठीक है, प्लस साथ में साथ में मैग्नीशियम को ले रखा है, एमजी को ले रखा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखने को क्या मिल रहा है कि ये जो क्यूप्रिक आयन है ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है। अब गेन कहाँ से कर रहा है, गेन कर रहा है हमारे इस मैग्नीशियम से। मैग्नीशियम क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को लॉस कर रहा है, ये यूँ कह दें कि इलेक्ट्रॉन्स को क्यूप्रिक आयंस को डोनेट कर रहा है, तो खुद कन्वर्ट हो जा रहा है एम जी टू प्लस में एंड जो इस, इसके जो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट्स है उसको फुलफिल कर दे रहा है एंड जो क्यूप्रिक है वो किसमें, वो क्यूप्रस में कन्वर्ट हो जा रहा है, ठीक है, सी यू में कन्वर्ट हो जा रहा है, कोई भी यहाँ पे चार्ज देखने को मिल नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अभी जो मैंने हम लोगों ने चार्ज वाला कॉन्सेप्ट समझा था, अगर हम उससे अगर इसको समझें, समझने की कोशिश करें तो आप ये देख सकते हैं कि जो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, Oxidation और रिडक्शन, ठीक है। तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ पे देखने को मिल रहा है, रिडक्शन में, ठीक है। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ पे देखने को मिल रहा है, Oxidation में, ठीक है। तो इसको चार्ज के अकॉर्डिंग समझते हैं। अभी जो हमारा, अभी जो हमारा क्यूप्रिक था, इसमें जो आयन का चार्ज था वो कितना था, यहाँ पे प्लस टू है, यहाँ पे कितना है, प्लस टू है। आगे जाकर कि कितना हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। It means कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, किसका, Oxidation नंबर का। Oxidation नंबर, भाई देखो किसी के ऊपर जो जितना चार्ज होता है, one two three four five six seven eight, ठीक है, जितना भी उस पर चार्ज होता है, सबसे ज़्यादा सल्फर का आता है हमारा सेवन तक आता है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा चार्ज होगा उसको हम लोग उसका क्या बोलते हैं, Oxidation नंबर बोलते हैं, ठीक है। अभी तक आप लोग जहाँ पे भी आयन से लिखे देखते होंगे, आयन जितना भी आयन से लिखे देखते हो, जैसे कि कैल्शियम लिखा देखा होगा तो टू प्लस लिखा होगा, है ना, ऐसा करके लिखा होता है। तो ये जो हमारा होता है ये क्या होता है, ये Oxidation नंबर होता है। इसी के अकॉर्डिंग हम लोग आइडेंटिफाइड करते हैं कि इस रिएक्शन में Oxidation हो रहा है या रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि छोटा सा एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे क्या कितना था हमारा, प्लस टू था, यहाँ पे हमको कितना देखने को मिल रहा है, जीरो मिल रहा है, कोई भी नहीं, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस टू से जीरो की तरफ जा रहा है। It means कि यहाँ पे Oxidation नंबर क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, यहाँ से यहाँ पे क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। तो जहाँ पे रिडक्शन इन Oxidation नंबर हो तो वहाँ पे हमेशा क्या होता है, अभी पीछे हमने देखा था वहाँ पे रिडक्शन होता है, ठीक है, वहाँ पे रिडक्शन प्रोसेस देखने को मिलती है। वहीं अगर मैग्नीशियम की बात करें, एमजी की बात करें, तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है हमको, जीरो से प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है। It means कि यहाँ पे इंक्रीज इन Oxidation नंबर हो रहा है, तो it means कि यहाँ पे हमको क्या देखने को मिलेगा, Oxidation देखने को मिलेगा। ऑलराइट, तो ये है एक हमारा general concept about oxidation and reduction. Hope कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आया होगा एंड बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर किसी को भी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चनिंग है, कोई भी डाउट है, तो प्लीज़ आप लोग क्वेश्चंस को पूछिए, क्योंकि स्टूडेंट्स क्वेश्चंस पूछने के लिए ही होते हैं, ठीक है। देखो क्या होता है कि अगर आप क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं तो मैं बार बार वही चीज़ रिपीट करता हूँ, देखो ठीक है, अगर आप क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं तो यही चीज़ है कि आपको या तो पूरी चीज़ आती है अच्छे से, या तो आपको कुछ समझ नहीं आया, है ना। दो दो चीज़ें हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो it means कि आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, तो आप उसको रूटीन में डालिए, ठीक है। तो यहीं पे हमारा आज का लेक्चर एंड होता है, ओके। तो आगे का जो लेक्चर है, कुछ तो हम लाइव क्लासेस लेंगे एंड कुछ हम उसकी वीडियोस बना करके अपलोड करेंगे। तो आगे के लेक्चर्स भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। तो जो आगे का लेक्चर है हमारा वो Oxidation नंबर पे होगा, प्लस रिडॉक्स टाइट्रेशन को हम लोग स्टार्ट कर देंगे, ओके। सो वो सारी चीज़ें हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो तब तक के लिए आप लोग वीडियोस को थोड़ा अच्छे से देखते रहिए एंड अपना हार्ड वर्क एंड स्टडी दोनों साथ साथ करते रहिए। So thanks to all.